हेलो फ्रेंड्स, आज हम बात करने वाले जो हमारे पास मोबाइल फ़ोन है iQOO Z6, इसके अंदर जो Timelapse का ऑप्शन आपको मिल जाता है उसके अंदर आपको चले जाना है, Timelapse के ऑप्शन में चले जाना है, उसी के बारे में आज हम करेंगे बात। Timelapse के मतलब है कि हमारा जो फास्ट मोशन है उसके बारे में हम करने वाले हैं बात। तो सबसे पहले ऊपर के ऑप्शंस में आ जाते हैं। जो सबसे पहला आपको ऊपर ऑप्शन मिलता है वो है फ्लैश लाइट का। अगर लाइट ना हो तो फ्लैश लाइट का आप इस्तेमाल कर सकते हैं। सेकंड सेक्शन है वो है आपको काफ़ी बड़ी लिस्ट मिली है, इसके अंदर आपको स्पीड जो है वो कितनी की आपको स्पीड रखनी है। जैसे आप देख सकते हैं फास्ट ट्रैफिक, ट्रैफिक जो है वो चल रहा है, वो आप फास्ट, फास्ट ट्रैफिक के लिए फिफ्टी एक्स की रख सकते हैं, ठीक है ना, पंद्रह सेकंड की स्पीड। उसके बाद फिर थर्टीन एक्स मूविंग क्राउड, आपका जो क्राउड है अगर वो चल रहा है बहुत तेज आप क्राउड में हैं तो आपको जो थर्टी एक्स की रख सकते हैं। Sixteen X sunrise and sunset, सूरज उगने की और सूरज डूबने की अगर आपको वीडियो बनानी है तो आप सिक्सटी एक्स रख सकते हैं, बाकायदा इसमें आपको मेंशन किया गया है। वन ट्वेंटी एक्स आपको दिखाई दे रहा है मूविंग अ क्लाउड्स, जब बादल जो घूम रहे हैं उसके लिए आपको वन ट्वेंटी एक्स की जो है इसमें फुटेज पे क्लिक करना है अगर आपको बादल की वीडियो बनानी है चलते हुए। उसके बाद फिर जो 240 आपको दिखाई दे रहा है वो है स्लोली मूविंग क्लाउड, जो बहुत धीरे बादल चल रहे हैं, आपको अगर उनकी वीडियो बनानी है तो आपको 240 पे क्लिक कर देना है। 480 का जो सेक्शन है उसमें आपको दिखाई दे रहा होगा मूविंग अ शेडो, अगर जो जो आपकी शेडो है परछाई वो मूव कर रही है, तो जो किसी भी चीज़ की शेडो मूव कर रही है तो उसके लिए आपको 480 पे सिलेक्ट करना है। और लास्ट जो है हमारा वो है 960। 960 का जो ऑप्शन है उसमें आप moving star in a night, अगर जो रात के समय में तारे मूव करते हैं अगर आपको उसको रिकॉर्ड करना है तो आप 960 जो है उस पर सिलेक्ट कर सकते हैं। तो ये सारे ऑप्शन है जिसका आप इस्तेमाल कर सकते हैं। बाकी आपको जो भी ऑप्शन समझ में आ रहा है आप उसको आप उसको इस्तेमाल में ले सकते हैं। बट अभी हमने ऑटो पे क्लिक कर दिया, अगर आपको समझ में नहीं आ रहा तो आप ऑटो पे भी रख सकते हैं। बाकी इसके बाद जो इसका सेकंड सेक्शन है वो है हमारी क्वालिटी। तो आप क्वालिटी में आपको देख सकते हैं दो क्वालिटी मिलती है, सेवन ट्वेंटी पी और टेन एट्टी फुल एच डी। हम जो है टेन एट्टी पे रहेंगे। टेन एट्टी पे मैं आपको रिकमेंड करूंगा आप टेन एट्टी पे परमानेंट वीडियो को रखें। इसके बाद सेटिंग के ऑप्शन पे चले जाते हैं। सेटिंग के ऑप्शन में जाने के बाद आपको काफ़ी सारे ऑप्शन दिखाई दे रहे हैं ऊपर, सेटिंग और फ्रेम और लेवल। फ्रेम लेवल के बारे में बता चुका हूँ, सेटिंग को मैं एक बार और दिखा देता हूँ। सेटिंग में कुछ भी नहीं है, सिर्फ 4 से 5 ऑप्शन है, साउंड, लोकेशन और ये सारे ऑप्शन आपको दिख जाते हैं। तो हम बैक कर देते हैं। उसके बाद आप जूमिंग देख सकते हैं। इसके अंदर जूमिंग आपको जो है टेन एक्स तक की आपको इसके अंदर जूमिंग मिल जाती है, जैसा कि आप देख सकते हैं टेन एक्स तक आप इसमें जूम कर सकते हैं अपने फ़ोन में, ठीक है। इसके बाद फिर हम जो है एक आध फुटेज ले लेते हैं। तो मैंने वीड-, मैं वीडियो बना देता हूँ Timelapse में, देख सकते हैं काफ़ी स्लो वीडियो बनाऊंगा मैं।
करीब करीब देख सकते हैं मैंने काफ़ी ज़्यादा स्लो जो है वीडियो बना रहा हूँ और देखते हैं हमारी जो काफ़ी स्लो वीडियो है वो कैसी बनती है और कितनी फास्ट बनती है। देख सकते हैं मैंने जूमिंग भी कर दी है, जूम आउट भी कर देता हूँ, ठीक है ना। पूरी हम जो है पूरी तरीके से हमने वीडियो को क्लिक कर लिया है और इसे अब सेव पे क्लिक कर दिया है और हम देख लेते हैं हमारी जो वीडियो है कितनी फास्ट बनी है। देख सकते हैं काफ़ी ज़्यादा फास्ट बनी है, इतना टाइम लगा बट आपको जो वीडियो है वो एक सेकंड में भी नहीं आई। कम से कम दो से तीन सेकंड की आपकी जो पूरी वीडियो बनी है वो पूरी पूरी एक सेकंड की वीडियो बनी है, ऑटोमेटिक वो एक सेकंड की वीडियो आपकी बनी है। तो आप इसी तरीके से सिलेक्ट कर सकते हैं, आपको जिस भी मोड में इस्तेमाल करके वीडियो बनाना हो आप बना सकते हैं। बाकी ये है हमारा कैमरा क्वालिटी इसकी, ये है हमारे Timelapse की कैमरा क्वालिटी।
तो हेलो फ्रेंड्स, तो आपको वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा और ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए हमारे चैनल से जुड़ जाइए। वीडियो को कर लीजिए लाइक, चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब। बाकी मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में किसी और टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, भारत माता की जय।